नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में आज मंत्रिमंडल की बैठक आयोजित हुई। बैठक में स्वर्ण जयंती ऊर्जा नीति 2021 को स्वीकृति प्रदान की गई। इस नीति के अंतर्गत स्वच्छ एवं हरित ऊर्जा विकास की परिकल्पना की गई है और विशेष तौर पर पन विद्युत, सौर ऊर्जा और अन्य हरित ऊर्जा स्रोतों के तीव्र दोहन से वर्ष 2030 तक 10,000 मेगावाट अतिरिक्त ऊर्जा उत्पादन किया जाएगा। इस नीति में हरित ऊर्जा स्रोतों के तीव्र विकास के लिए चार सूत्रीय योजना के अंतर्गत राज्य, संयुक्त, केंद्रीय और निजी क्षेत्र की भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी। इस नीति का उद्देश्य राज्य में पर्याप्त और प्रभावशाली ट्रांसमिशन नेटवर्क स्थापित करने के लिए ट्रांसमिशन मास्टर प्लान तैयार किया जाएगा, जिससे जल और सौर ऊर्जा परियोजनाओं की योजना और समयबद्ध क्रियान्वयन में सुविधा उपलब्ध हो सकेगी। इस नीति में नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों जैसे सौर, पवन, बायोमास और अन्य गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों के दोहन पर विशेष बल दिया गया है। मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश स्वर्ण जयंती खेल नीति 2021 को भी अपनी स्वीकृति प्रदान की। इस नीति के अंतर्गत उच्च गुणवत्ता की खेल अधोसंरचना के विकास, रखरखाव और उपयोग पर विशेष बल दिया गया है। इसके अतिरिक्त सार्वजनिक एवं निजी भागीदारी को प्रोत्साहन देते हुए खेल अधोसंरचना के निर्माण, शैक्षणिक संस्थानों से समन्वय स्थापित करते हुए खेलों को बढ़ावा देने और खिलाड़ियों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भाग लेने और उच्च मानकों के साथ उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रशिक्षण, प्रोत्साहन और समर्थन दिया जाएगा। इस नीति का उद्देश्य खेलों के दूरगामी विकास के दृष्टिगत प्रशिक्षण में वैज्ञानिक अनुसंधान को शामिल करना और खेल प्रतिभाओं की पहचान और उन्हें सम्मान देना तथा खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले महिला एवं पुरुष खिलाड़ियों को पुरस्कृत करना है। मंत्रिमंडल ने तृतीय श्रेणी की सीधी भर्ती में 15 अंकों की मूल्यांकन प्रक्रिया समाप्त कर लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के महत्व में बढ़ोतरी कर इसे पचासी से बढ़ाकर 100 अंक करने का भी निर्णय लिया, ताकि भर्ती प्रक्रिया में और अधिक पारदर्शिता लाई जा सके। मंत्रिमंडल ने कोरोना महामारी के दृष्टिगत ट्रांसपोर्टर्स को राहत प्रदान करते हुए विभिन्न श्रेणी के वाहनों के token tax, special road tax और यात्री कर में शत प्रतिशत छूट देने अथवा माफ करने की कार्योत्तर स्वीकृति प्रदान की। बैठक में 1 अगस्त 2020 से 30 जून 2021 तक की अवधि के लिए यात्री वाहनों, टैक्सी, मैक्सी, ऑटो और अनुबंध पर यात्री बसों, संस्थागत बसों के बकाया 50 प्रतिशत टोकन टैक्स को माफ करने तथा कॉन्ट्रैक्ट कैरेज बसों का शत प्रतिशत टोकन टैक्स और यात्री वाहनों का एसआरटी माफ करने का निर्णय लिया गया। मंत्रिमंडल ने 1 जुलाई 2021 से 30 नवंबर 2021 की अवधि के लिए यात्री वाहनों, कॉन्ट्रैक्ट कैरेज और संस्थागत बसों के शत प्रतिशत टोकन टैक्स और यात्री वाहनों के एसआरटी को माफ करने का भी निर्णय लिया।
बैठक में कॉन्ट्रैक्ट कैरेज और संस्थागत बसों के 1 अप्रैल 2020 से 30 नवंबर 2021 की अवधि के शत प्रतिशत यात्री कर को माफ करने का भी निर्णय लिया गया। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला के धर्मपुर में लोक निर्माण विभाग का नया वृत्त खोलने और इसके लिए आवश्यक पदों के सृजन और भर्ती को भी स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने कांगड़ा जिले के शाहपुर में लोक निर्माण विभाग का नया मंडल और दाड़िनी में उपमंडल खोलने और इन कार्यालयों के सुचारू संचालन के लिए आवश्यक पदों के सृजन और भर्ती को अपनी स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने जिला मंडी में जल शक्ति विभाग उपमंडल टिहरा के डरवाड़ के अंतर्गत नया अनुभाग खोलने तथा आवश्यक पदों के सृजन व भरने को स्वीकृति प्रदान की। बैठक में जिला मंडी में जलशक्ति विभाग उपमंडल केलोधार के अंतर्गत केलोधार में नया अनुभाग खोलने तथा आवश्यक पदों के सृजन व भरने को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने राजस्व विभाग में विभिन्न श्रेणियों के 108 पदों को अनुबंध आधार पर भरने की मंजूरी प्रदान की। बैठक में उद्योग विभाग में रेशम निरीक्षक के 42 पदों को अनुबंध आधार पर भरने का निर्णय लिया गया। बैठक में मुद्रण एवं लेखन सामग्री विभाग में विभिन्न श्रेणी के तेरह पदों को भरने का निर्णय लिया गया। मंत्रिमंडल ने राजस्व विभाग में अनुबंध आधार पर सांख्यिकी सहायक के तीन पदों को भरने का निर्णय लिया। बैठक में लाहौल स्पीति जिला में गत वर्ष 27 से 30 जुलाई तक भारी बारिश के कारण कृषि एवं बागवानी को हुए नुकसान से प्रभावित किसानों को राहत प्रदान करने की अनुमति प्रदान की गई। किसानों को 25 से 50 प्रतिशत नुकसान के लिए दो हजार रुपये प्रति बीघा, 50 से 75 प्रतिशत नुकसान के लिए 2500 रुपये प्रति बीघा और कृषि एवं बागवानी फसलों को 75 प्रतिशत से अधिक नुकसान के लिए तीन हजार रुपये प्रति बीघा प्रदान किए जाएंगे। भूस्खलन, बाढ़ व हिमस्खलन के कारण भूमि को हुए नुकसान के लिए किसानों को तीन हजार रुपये प्रति बीघा और कृषि व बागवानी भूमि से गाद निकालने के लिए एक हजार रुपये प्रति बीघा प्रदान किए जाएंगे। मंत्रिमंडल ने आमजन की सुविधा के लिए स्वीकृत मापदंडों में छूट देते हुए न्यू शिमला के सेक्टर छह में लॉयंस क्लब और हाउसिंग ब्लॉक 46 के मध्य प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भवन के निर्माण की योजना को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने राज्य कर एवं आबकारी विभाग की पुनर्गठन को अनुमति प्रदान की। विभाग द्वारा वित्त विभाग के साथ परामर्श और पुनर्गठन प्रस्ताव के तादात्म्य में चरणबद्ध ढंग से विभिन्न पदों का सृजन और उन्हें भरा जाएगा। मंत्रिमंडल के समक्ष प्रदेश में कोविड 19 की स्थिति और कोविड 19 महामारी को नियंत्रित करने की तैयारियों के बारे में प्रस्तुति दी गई। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने आज मकर संक्रांति के पावन अवसर पर शिमला के प्रसिद्ध जाखू मंदिर में शीश नवाया और पूजा अर्चना की। मुख्यमंत्री ने यज्ञ में भी भाग लिया और प्रदेशवासियों की समृद्धि, शांति और कल्याण के लिए प्रार्थना की।
मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने आज बेंटनी कैसल शिमला का दौरा किया और इस ऐतिहासिक भवन के नवीनीकरण में प्रगति की समीक्षा की। इस भवन का एडीबी परियोजना के तहत 25 करोड़ रुपए की लागत से जीर्णोद्धार किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को जीर्णोद्धार कार्य समय पर पूरा करने के निर्देश दिए। इसके उपरांत पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा।
ये बहुत ऐतिहासिक बिल्डिंग यहाँ की है और सरकार ने ली है और उसके बाद हम इसको इसका जीर्णोद्धार कर रहे हैं और हमने एडीबी के अंतर्गत लगभग 25 करोड़ रुपए की जो है स्वीकृति इसके लिए दी। और टारगेट हमारा ये था कि अभी दिसंबर तक इस साल के सोचा था हमने पिछले 2021 के तो ये बन करके तैयार हो जाए, लेकिन किन्हीं कारणों से विलंब हो गया इसमें। अब वही हम इस अगली टाइमलाइन इसकी तय कर रहे थे, हम चाह रहे हैं कि जल्दी से जल्दी इसको ये किया जाए। एक तो इसमें बहुत सारी चीज़ों को लेकर के आने वाले समय में क्या क्या करना वो उन सारी चीज़ों को लेकर के तो विचार होगा ही, लेकिन शिमला के ऐतिहासिक कुछ पहलुओं पर लाइट एंड साउंड का एक शो का एक प्रोविज़न यहाँ इसके अंतर्गत करने का भी हमने प्लान किया था, उसके लिए चीज़ें कुछ आगे बढ़ी भी है। और आज तो विशेष तौर से इसका हम यही देखने आए कि हम इसका अगर जल्दी से जल्दी इसको हम कब तक तैयार कर सकते हैं, उसके लिए टाइमलाइन क्या हो सकती है, तो इसी बात को लेकर के मैं कहा एक बार जा कर के हम इसको फिजिकली देख करके आए कि भाई यहाँ किस तरह से काम चल रहा है।
स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जाँच के लिए आज 1855 लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से 227 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि एक लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक इकतालीस लाख पैंतीस हजार नौ सौ इकहत्तर लोगों की जाँच की जा चुकी है, जिनमें से अठतीस लाख पचानवे हजार एक सौ इकतीस सैंपल की जाँच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख अठतीस हजार सात सौ सत्तासठ लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से दो लाख छब्बीस हजार आठ सौ इकहत्तर लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और सात हजार नौ सौ अट्ठासी व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel IPR Himachal, follow करें Twitter at D P R H P, like करें Facebook page information and public relations department हिमाचल प्रदेश। Visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।